हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास की बुक Hornbill का chapter one, the portrait of a lady by khuswant singh। इस चैप्टर में हमें ऑथर ने उनके और उनकी दादी के बीच में जो रिलेशनशिप है उसकी कहानी बताई है। He beautifully described his relationship with his grandmother. कहानी बहुत ही रोचक है, समझ में आने वाली है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, इजी है। पहले मैं एक ओवरव्यू आपको बता देती हूँ इस कहानी का। इसमें, इसमें राइटर और उनकी दादी के बीच का रिलेशनशिप है कि उनकी दादी उनसे बचपन में कितना प्यार करती हैं और उनकी कितनी केयर करती हैं, और इसी के साथ साथ इसमें गांव और शहर के बीच का द्वंद्व भी दिखाया गया है, यानी गांव के और शहर की लाइफ के डिफरेंस को भी इसमें दिखाया गया है कि जब वो दोनों राइटर और उनकी दादी गांव में होते हैं तो उसकी दादी के इमोशंस और लव उसके लिए कुछ और था, और जब वो शहर में आ जाते हैं तो उनके बीच में गैप आ जाता है। ये स्टोरी ट्रेडिशंस, इमोशंस पर बेस्ड है। ओके, तो line to line summary start करते हैं। तो स्टार्टिंग में ही राइटर अपनी दादी के बारे में बताते हैं कि उनकी दादी और सभी की दादियों की तरह एक वृद्ध महिला थी, यानी कि बहुत बुजुर्ग थी। और बचपन से, यानी कि जब से उसका जन्म हुआ था और अब वो बीस वर्ष का हो गया है, तो इन बीस वर्षों में उसे अपनी दादी के बुढ़ापे में कोई फ़र्क ही नज़र नहीं आया, कोई अंतर नज़र नहीं आया। बचपन में भी वो उसे ऐसी की ऐसी ही लग, लगा करती थी और अब भी उसे वो same to same as it is लगती हैं। लेकिन लोग बताते हैं कि एक समय था कि जब वो बहुत जवान थी, यंग थी, खूबसूरत थी और उनके एक पति भी थे। लेकिन राइटर के लिए ये सब कुछ यकीन करना मुश्किल था क्योंकि उसने तो उन्हें शुरुआत से ही, जन्म से ही बुज़ुर्ग ही देखा था। और उनके पति की तस्वीर, यानी कि राइटर के दादाजी की तस्वीर ड्राइंग रूम में टंगी रहती है और उसे अपने दादाजी को देखकर ऐसा लगता है कि, कि कभी उनकी शादी ही नहीं हुई होगी, कभी उनकी ना ही कोई पत्नी रही होगी, ना बच्चे रहे होंगे। बस लगता था तो ऐसा लगता था कि वो काफ़ी बुज़ुर्ग हैं और उनके हमेशा पोते पोतियाँ ही रहे होंगे। उसकी दादी बहुत ही मेहनती, स्ट्रगलिंग थी और उसकी दादी जो देखने में कुछ इस प्रकार से थी कि उनका कद छोटा था और वो मोटी थी और उनका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था, यानी कि एक जाल बना हुआ था उनके चेहरे पर झुर्रियों का। लेकिन राइटर ने तो बचपन से ही, शुरू से ही उनको इसी तरह वृद्ध देखा था, झुर्रियों वाला, तो उसको अपनी दादी के खूबसूरत होने वाली बात पर यकीन नहीं हो पाता। और उसकी दादी अपनी कमर पर पीछे एक हाथ पीछे रखे हुए और दूसरे हाथ से अपनी माला को फेरते हुए, यानी माला जपते हुए इधर से उधर घूमती रहा करती थी। फिर राइटर बताते हैं कि वह और उनकी दादी बहुत अच्छे फ्रेंड थे, they are best friends. Writer बताते हैं कि जब उनके माता-पिता शहर में चले गए रहने के लिए तो राइटर को, khuswant singh को उनकी दादी के पास ही छोड़कर चले गए, जो कि उन्हें सुबह जगाया करती थी, स्कूल के लिए तैयार किया करती, उसकी केयर किया करती थी, उसे नहलाती थी, कपड़े पहनाती थी।
और रोज़ाना डेली वो प्रातःकालीन यानी सुबह की जो वंदना हुआ करती थी उसको इस स्वर में गाया करती थी कि राइटर उसे सुनेगा और याद कर लेगा और वह इससे खुश होंगी। लेकिन राइटर को इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन वो इसलिए बहुत खुशी से सुना करता था क्योंकि उनकी आवाज़ बहुत प्यारी थी। फिर उसकी दादी उसका स्कूल का सारा सामान निकाल कर लाती और बांध कर उसे दे दिया करती। और खाने के लिए बासी रोटी पर थोड़ा थोड़ा सा मक्खन लगाकर और शक्कर मिलाकर, और वह गांव के कुत्तों के लिए भी अपने साथ कई बासी रोटियां ले जाया करती थी और ये उनका डेली का रूटीन था। फिर आगे राइटर बताते हैं कि उनकी दादी हमेशा ही उनके साथ स्कूल जाया करती थी, यानी ऐसा कोई दिन नहीं था जब उसकी दादी उसके साथ स्कूल ना जाया करती। वो उसको कभी स्कूल अकेले नहीं भेजती थी, हमेशा उनके साथ जाया करती थी क्योंकि स्कूल के साथ ही साथ एक मंदिर था। और जब तक khuswant singh के वापस आने का समय नहीं होता था तब तक वह वहीं बैठकर धार्मिक पुस्तकें पढ़ा करती थी, माला जपा करती थी। फिर एक दिन जब उसके माता पिता शहर में अच्छी तरह बस गए थे, यानी अच्छे से सेटल हो गए, तब वो उनको बुलावा भेज देते हैं, यानी कि उसकी दादी को और उसको वो शहर बुलवा लेते हैं। और यहीं पे इन दोनों दादी और पोते की कहानी में एक ट्विस्ट आ जाता है, टर्निंग पॉइंट आ जाता है। अब यहाँ तो शहर था, यहाँ उसकी दादी उसके साथ स्कूल नहीं जा सकती थी क्योंकि उसे घर के दरवाजे पर ही बस लेने आया करती थी और वहाँ पर तो कुत्ते भी नहीं थे कि दादी जिनके लिए रोटी पर मक्खन लगाकर ले जाए और उन्हें खिलाए। लेकिन दादी को इस तरह मतलब यानी एनिमल्स को लव करना, उन्हें केयर करना बहुत पसंद था, तो उन्होंने वहाँ गोरैया को चुगाना शुरू कर दिया। वो गोरैया के लिए रोटी के टुकड़े टुकड़े करके डाल दिया करती थी। फिर इसी सब के बीच उन सब उन दोनों का आपस में मिलना कम हो गया। लेकिन कुछ समय तक ये रहा कि वो उसे डेली स्कूल के लिए तैयार किया करती थी और जब राइटर स्कूल से वापस आया करता तो वो उससे पूछती थी कि उसने वहाँ पर क्या पढ़ाई की। फिर राइटर उन्हें वो सब बताते जो उसने स्कूल में पढ़ा था, जैसे कि अंग्रेज़ी के कुछ वर्ड्स हुआ करते थे, इंग्लिश वर्ड्स जो उसने पढ़े होते थे क्लास में, वो बताते थे। और साइंस के बारे में बताया करता था, गुरुत्व का नियम बताया करता था, आर्किमिडीज़ के सिद्धांत के बारे में बताता था और पृथ्वी के राउंड होने के बारे में, पृथ्वी के गोल होने के बारे में बताया करता। लेकिन उसकी दादी को इस तरह की बातें बिल्कुल पसंद नहीं आती थी। जो चीज़ें स्कूल में पढ़ाई जाती थी वो उन पर विश्वास ही नहीं करती थी। उस उसे ये लगता था कि धार्मिक ग्रंथों की पढ़ाई स्कूल में ज़्यादा होनी चाहिए। फिर वह आगे और बताता कि वहाँ पर म्यूज़िक भी सिखाया जाता है, डांसिंग भी सिखाई जाती है। तो दादी ये सब कुछ सुनकर तो और ज़्यादा अपने मन में अंदर ही अंदर नाराज़ हो जाती, क्योंकि उसका मानना ये था कि इन सब चीज़ों पे तो वैश्या यानी प्रोस्टिट्यूट का ही अधिकार है, ये उन लोगों की सीखने की चीज़ नहीं है। तो, तो उसको राइटर को ये सब चीज़ें नहीं सीखनी चाहिए, उसके स्कूल में धार्मिक चीज़ों का ज़्यादा ज्ञान दिया जाना चाहिए। उसकी दादी इस सबसे बहुत डिसएग्री करती थी और वो नाराज़ थी इस सब चीज़ों से।
और इसी सब के बीच उनका गैप धीरे धीरे वो ज़्यादा होता गया। फिर राइटर का एडमिशन यूनिवर्सिटी में हो जाता है, तब उसे पढ़ाई के लिए एक अलग से सेपरेट रूम मिल जाता है। तो उन दोनों का बीच का गैप और ज़्यादा बढ़ जाता है, उनका मिलना भी कम हो जाता है, बात करना भी कम हो जाता है। और दादी ज़्यादातर समय अपना चरखा काटने में और गोरैयों को चरा गोरैयों को चुरा, चुगाने में ही बिताया करती थी। फिर आगे की पढ़ाई के लिए राइटर को विदेश अब्रोड जाना पड़ा। तो राइटर को लगता है कि अब उसे विदेश जाना पड़ेगा तो हो सकता है उसकी दादी ये सब कुछ सुनकर परेशान हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। फिर राइटर पाँच साल बाद वापस आता है तो उसकी दादी उसे स्टेशन पर लेने आती है उसके मम्मी पापा के साथ, और वो उसे ज़्यादा बूढ़ी नहीं दिखती, वो तब भी उसे उसी अवस्था में नज़र आती है जिसमें वो उसको अपनी दादी को छोड़ कर गया था। फिर उसकी दादी की एक दिन तबीयत ख़राब हो जाती है और उनकी अवस्था गिरने लगती है, यानी कि उनकी स्थिति जो है वो ख़राब होने लगती है। फिर उन्हें कुछ अजीब होता है उनके अंदर और वो पड़ोस की औरतों को बुलाकर और ढोलक बजा के गायन आरंभ कर देती है, यानी कि सिंगिंग स्टार्ट कर देती है और वो कई घंटे तक ढोलक बजाती है और सिंगिंग करती रहती है। जैसे इस तरह की सिंगिंग जैसे कोई योद्धा युद्ध पे से वापस आया हो जब की जाती हो, इस तरह की सिंगिंग में लगातार कई घंटों तक वह करती रहती है। लेकिन वो ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस न ले जाएँ और उनको कुछ कुछ हो ना जाए, इसलिए वह ये सब बंद करवा देते हैं और दादी को आराम करने के लिए कहा जाता है। अगली सुबह उसकी दादी को दादी को फीवर हो जाता है, उनकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ जाती है तो डॉक्टर कहता है कि इनका ये फीवर उतर जाएगा, लेकिन उसकी दादी कहती है अब मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। वह सबको अपने पास से हटने के लिए कह देती है और प्रार्थना शुरू कर देती है और वह रेगुलरली प्रार्थना ही करती रहती हैं। फिर उन्हें आकर लोग दोबारा देखते हैं, फैमिली वाले लोग उनको दोबारा जब देखने आते हैं तो वो देखते हैं देखते हैं कि अब उनके होंठ भी हिलना बंद हो गए, यानी कि वो जब माला जप रही थी तो उनके होंठ हिलते नज़र आ रहे थे, तो अब उनके वो होंठ भी नहीं हिल रहे और उनकी उंगलियां, उनके हाथ बेजान हो गए हैं और उनका चेहरा बिल्कुल पीला पड़ चुका था, वह मर चुकी थी। यहाँ पर राइटर की दादी मर चुकी है। फिर राइटर के यहाँ जो रिचुअल्स फॉलो किए जाते होंगे उसी के अनुसार उन्हें बिस्तर पे से उठाया जाता है और ज़मीन पर लिटाकर लाल कफन से ढक दिया जाता है। कुछ घंटे वह दुख पश्चाताप रोना धोना करने के बाद उनका दाह संस्कार किया जाता है। जब शाम को उनके दाह संस्कार के लिए कमरे में लोग दाखिल होते हैं तो उनका कमरा पूरा का पूरा कमरा हज़ारों गोरैयों से भरा पड़ा होता है, यानी जो गोरैयाँ जिनको उसकी दादी चुगाया करती थी, रोटियाँ खिलाया करती थी टुकड़े बना बनाकर, वो पूरा कमरा उन गोरैयों से भरा हुआ होता है। यहाँ पर हमें बात समझ आती है कि एनिमल्स, बर्ड्स, इनके अंदर भी इमोशन होते हैं और सुख और दुख ये भी समझ सकते हैं, इनको भी फील होता है। और एक भी गोरैया की आवाज़ नहीं आ रही होती, यानी कि वे कितनी आवाज़ करते हैं और बहुत सारे होते हैं तो बहुत ही शोर मचाते हैं, जैसे कि वह हर रोज़ किया करते थे, लेकिन आज कोई शोर नहीं था, बिल्कुल शांति थी। तो राइटर की मम्मा सोचती है कि वो उन्हें रोटी के टुकड़े करके डाल देगी तो शायद गोरैया खा लें। वह कोशिश करती हैं और रोटियों के टुकड़े कर करके पूरे रूम में और जहाँ पर वो खाया करती थी वहाँ पर डाल देती है। लेकिन कोई भी गोरैया, एक भी गोरैया वो रोटी का टुकड़ा नहीं खाती और सबकी सब जैसे ही अर्थी उठाई जाती है सारी गोरैया उड़ जाती हैं और एकदम से फुर हो जाती हैं। फिर उसकी दादी का शव ले जाया जाता है और वह सब की सब गोरैया उड़ जाती हैं। फिर अगले दिन जब जमादार आता है तो उन रोटियों को, उन रोटियों के टुकड़ों को झाड़ू से हटा देता है और कूड़ेदान में डाल देता है। तो ये थी हमारी चैप्टर वन की समरी। आई होप आपको समझ में आई होगी। मैंने बहुत ही इजी वे में समझाने की कोशिश की है, लाइन टू लाइन समझाने की कोशिश की है। तो I hope you like it. So don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.